नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार में चलाई गई और चार जोड़ी Holi special train. गलवान शहीद के पिता की गिरफ्तारी की सी I D जांच शुरू। अतिथि शिक्षक करेंगे इंटर परीक्षा की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन। विधानसभा में तमिलनाडु में बिहारियों की पिटाई पर हंगामा। आई सी सी टेस्ट रैंकिंग में अश्विन बने नंबर वन बॉलर। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार में चलाई गई और चार जोड़ी Holi special train. होली के त्योहार को देखते हुए रेलवे के द्वारा कई जोड़ी होली स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा है। वहीं अब इस सूची में चार जोड़ी और स्पेशल ट्रेनों को शामिल कर दिया गया है। इस बात की जानकारी पूर्व मध्य रेल हाजीपुर के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के द्वारा दी गई है। बता दें कि दी गई जानकारी के अनुसार जिन चार जोड़ी स्पेशल ट्रेनों का परिचालन शुरू किया जाएगा उनमें गाड़ी संख्या शून्य आठ एक आठ तीन स्लैश शून्य आठ एक आठ चार Santragachi Balrampur Santragachi Holi special train, गाड़ी संख्या शून्य आठ शून्य दो आठ स्लैश शून्य आठ शून्य दो सात Ranchi Balrampur Ranchi Holi special train, गाड़ी संख्या शून्य सात शून्य पाँच एक स्लैश शून्य सात शून्य पाँच दो Secunderabad Raxaul Secunderabad Holi special train और गाड़ी संख्या शून्य आठ एक दो सात स्लैश शून्य आठ एक दो आठ शालीमार जयनगर शालीमार Holi special train शामिल हैं। रद्द हुई सचिवालय सहायक की परीक्षा होगी इस दिन। बिहार कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से तेईस दिसंबर को आयोजित की जाने वाली तृतीय स्नातक परीक्षा यानी कि सचिवालय सहायक की परीक्षा जो रद्द कर दी गई थी, उसको लेकर नई तारीख जारी कर दी गई है। बता दें कि रद्द हुई पी टी परीक्षा की तारीख अब पांच मार्च को आयोजित की जाएगी। बता दें कि यह परीक्षा बारह बजे से शुरू होगी जो कि दो पंद्रह तक चलने वाली है। मालूम हो कि इस परीक्षा में कुल तेरह हजार साठ विद्यार्थी शामिल होंगे। इसके लिए आयोग की ओर से एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वीक्षकों को परीक्षा शुरू होने से कम से कम दो घंटे पहले प्रतिनियुक्ति स्थल पर पहुंचना होगा। वहीं वैसे वीक्षक जो देर से पहुंचते हैं उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। वहीं अभ्यर्थियों को परीक्षा के दौरान केवल तीन एन सी ई आर टी की बुक ले जाने की अनुमति होगी, जिसमें सामान्य अध्ययन खंड, गणित खंड तथा सामान्य विज्ञान खंड की किताबें शामिल हैं। भोजपुरी गानों में अश्लीलता पर एक्शन नहीं लेने वाले पुलिसकर्मियों पर होगी कार्रवाई। कुछ दिनों पहले भोजपुरी गानों को लेकर एक गाइडलाइन जारी किया गया था, जिसके अनुसार भोजपुरी गानों में अश्लीलता या फिर जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करने वाले लोगों पर कार्रवाई की जाएगी। वहीं अब अगर ऐसी शिकायतों को लेकर पुलिस के द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जाती है तो ऐसे मौके पर राज्य सरकार के द्वारा उन पुलिस वालों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी जो शिकायत मिलने पर कार्रवाई नहीं करते हैं। बता दें कि यह बात विधानसभा सत्र में सरकार का पक्ष रखते हुए प्रभारी मंत्री विजेंद्र यादव के द्वारा कांग्रेस विधायक प्रतिमा कुमारी के ध्यानाकर्षण पर बोला गया है। वहीं इससे पहले ध्यानाकर्षण पर अपना पक्ष रखते हुए सदन में प्रतिमा कुमारी ने कहा कि इस तरह की गानों से महिलाएं और लड़कियां शर्मिंदगी महसूस करती है और साथ ही समाज में वैमनस्य, कटुआ और अशांति फैलती है।
गलवान शहीद के पिता की गिरफ्तारी की सी I D जांच शुरू। बिहार विधानसभा के तीसरे दिन यानी कि बीते दिन एक तरफ जहां सदन में विपक्षी पार्टियों के द्वारा जमकर हंगामा किया गया और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बोला गया कि इस मामले को लेकर उनकी बात रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से हुई है, इस मामले की जांच पुलिस मुख्यालय के द्वारा की जाएगी, तो वहीं दूसरी ओर सरकार की ओर से इस मामले को लेकर विज्ञप्ति जारी कर कहा गया है कि इस मामले की गंभीरता को देखते हुए जांच करने के लिए एक उच्च स्तरीय जांच दल गठित किया गया है, जो जल्द जांच कार्य पूरा कर आगे की कार्रवाई पूरी करेगी। वहीं राज्य सरकार के द्वारा जारी किए गए निर्देश के बाद सी I D के कमजोर वर्ग के द्वारा इस मामले को लेकर अपनी जांच शुरू कर दी गई है। अतिथि शिक्षक करेंगे इंटर परीक्षा की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन। इंटर परीक्षा की उत्तर पुस्तिका का सही समय पर मूल्यांकन का काम पूरा हो सके, इसके लिए बिहार बोर्ड के द्वारा सभी केंद्राधीक्षकों को निर्देश दिया गया है। बता दें कि दिए गए निर्देश के अनुसार अब इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा के उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन अतिथि शिक्षकों के द्वारा करवाया जाएगा, जिनकी नियुक्ति स्थानीय स्तर पर स्कूल प्राचार्य यानी केंद्राधीक्षकों के द्वारा की जाएगी। हालांकि अतिथि शिक्षक उन उत्तर पुस्तिकाओं को ही चेक करेंगे जिस विषय की उत्तर पुस्तिका परीक्षा केंद्रों पर अधिक संख्या में होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना डी ई ओ के द्वारा जिले भर से छत्तीस अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति की गई है, जो अंग्रेजी विषय के उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन करेंगे। मालूम हो कि इंटर मूल्यांकन का कार्य पांच मार्च तक चलने वाला है। विधानसभा में तमिलनाडु में बिहारियों की पिटाई पर हंगामा। बिहार विधानसभा के बजट सत्र के चौथे दिन यानी कि आज सदन की कार्यवाही शुरू होते ही भाजपा के विधायकों के द्वारा तमिलनाडु में बिहारियों की पिटाई, बेरोजगारी, पलायन को लेकर आंसदी के समीप जमकर हंगामा किया गया। इस दौरान माले और भाजपा विधायकों के बीच भी आरोप प्रत्यारोप किए गए। वहीं भाजपा की ओर से नीतीश सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की गई और सरकार से बिहारियों की सुरक्षा को लेकर सवाल किया गया। मालूम हो कि इससे पहले सदन के बाहर भी भाजपा के द्वारा हंगामा किया गया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पिछले कुछ सप्ताह के दौरान तमिलनाडु के अलग अलग जिलों से कई मारपीट की वीडियो सामने आई है और साथ ही हिंदी भाषियों पर हमले भी किए गए हैं। के के पाठक का वीडियो वायरल करने वाला सस्पेंड। कुछ दिनों पहले वरिष्ठ आई ए एस अधिकारी के के पाठक का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वो मद्य निषेध एवं उत्पाद विभाग के अपर मुख्य सचिव की मीटिंग के दौरान बिहार प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों को अपशब्द कहते दिख रहे थे। वहीं अब तक इस मामले को लेकर यह बात तो सामने नहीं आई है कि आई ए एस अफसर पर क्या कार्रवाई की गई है, लेकिन यह बात सामने आ गई है कि इस वीडियो को जिन दो अधिकारियों के द्वारा रिकॉर्ड कर वायरल किया गया था, उन्हें मद्य निषेध एवं उत्पाद विभाग के द्वारा सस्पेंड कर दिया गया है। बता दें कि जिन दो अधिकारियों को सस्पेंड किया गया है उनमें पूर्वी चंपारण के पकड़ी दयाल और मधुबनी के बाबू राही के अवर निबंधक है। मालूम हो कि इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी गई है। खान सर की कोचिंग में हुई तोड़फोड़। देश भर में अपनी पहचान बना चुके पटना के खान सर की कोचिंग सेंटर में बीते दिन यानी कि बुधवार को अंबेडकर हॉस्टल के करीब बीस छात्रों ने कदम कुआं के किसान कोल्ड स्टोरेज परिसर स्थित खान रिसर्च सेंटर और ज्ञान बिंदु जी एस कोचिंग संस्थान में जमकर पथराव किया और तोड़फोड़ की। इसके विरोध में कोचिंग संस्थान के सैकड़ों छात्र सड़क पर उतर आए और पुलिस के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए असामाजिक तत्वों की गिरफ्तारी की मांग करने लगे, जिस कारण सड़क पर परिचालन करीब दो घंटे तक बाधित रहा। हालांकि इस बात की जानकारी मिलते ही कदम कुआं, पीर बहोर और गांधी मैदान के थाने की पुलिस मौके पर पहुंची और आक्रोशित कोचिंग के बच्चों को सड़क से हटाया। बता दें कि मेरी जानकारी के अनुसार अंबेडकर हॉस्टल के एक छात्र को ज्ञान बिंदु जी एस कोचिंग संस्थान के एक टीचर ने पीटा था, जिस वजह से छात्रों के द्वारा यह तोड़फोड़ की गई है। कदम कुआं थानेदार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार कोचिंग संस्थान की ओर से अज्ञात युवकों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। वहीं इस घटना में शामिल लोगों पर जल्द से जल्द कार्रवाई की जाएगी। खेसारी ने जीता बेस्ट सिंगर का अवार्ड। बीते दिन कोरोना काल के तीन साल बाद बॉलीवुड के तर्ज पर कोलकाता के नेताजी इंडोर स्टेडियम में Bhojpuri cinema screen and stage awards का आयोजन करवाया गया था, जिसमें भोजपुरी के कई बड़े सितारे के साथ साथ बॉलीवुड एक्टर गोविंदा भी शामिल हुए थे। वहीं बीते दिन हुए इस अवार्ड शो कार्यक्रम में सुपरस्टार खेसारी लाल यादव को बॉलीवुड एक्टर गोविंदा के द्वारा बेस्ट सिंगर का अवार्ड से नवाजा गया। वहीं अवार्ड जीतने के बाद खेसारी लाल यादव ने गोविंदा के पैर छूकर आशीर्वाद लिया और सभी को धन्यवाद दिया। मालूम हो कि खेसारी ने इस अवार्ड शो में भाग खेसारी भाग फिल्म के सॉन्ग क से कमाई घर से घर में घुसल रह बिहार ना छोड़कर जाइम हो पर गोविंदा के साथ जमकर डांस भी किया। बिहार में वायरल बुखार ने दिया दस्तक। इन दिनों बिहार की राजधानी पटना समेत कई जिलों में वायरल बुखार का प्रकोप देखने को मिल रहा है। बता दें कि इस प्रकोप का शिकार खास तौर पर बच्चे हो रहे हैं। जानकारी के लिए बता दें कि वायरल बुखार से पीड़ित लोगों को तेज बुखार के साथ उल्टी और पेट दर्द की शिकायतें होती हैं। वहीं अब इस वायरल बुखार का फैलाव राज्य में अधिक न हो, इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग के द्वारा पिछले दिनों एक समीक्षा बैठक की गई थी, जिसमें जिला के अस्पतालों को निर्देश दिया गया था कि वे इस बीमारी से जुड़ी सभी आवश्यक तैयारी पूरी कर ले, जिनमें अस्पतालों में दवा की कमी न हो, बच्चों के लिए सदर अस्पताल में विशेष नवजात इकाई को तैयार रखने, जरूरत पड़ने पर बेड की संख्या बढ़ाने जैसे निर्देश दिए गए हैं। इसके साथ ही विभाग की ओर से मरीजों के उपचार के क्रम में इस बीमारी से जुड़े लक्षण भी रिकॉर्ड करने को कहा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वायरल बुखार को ठीक होने में कम से कम ग्यारह से बारह दिन लग रहे हैं। पटना में होलिका दहन को लेकर एक सौ बीस संवेदनशील स्पॉट किए गए चिन्हित। बिहार की राजधानी पटना में होलिका दहन के दौरान किसी प्रकार की कोई दुर्घटना न हो, इसको लेकर पटना में एक सौ बीस ऐसे जगहों को चिन्हित किया गया है जो संवेदनशील स्पॉट में आते हैं। बता दें कि इस बात की जानकारी अग्निशमन के कमांडेंट मनोज कुमार नटके द्वारा दी गई है। उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार चिन्हित किए गए एक सौ बीस स्पॉट पर नजर रखने के लिए कई सेंटर भी होंगे, जिनमें छह लोगों की तैनाती की जाएगी। इसके साथ ही इसको लेकर लोगों से अपील भी की गई है कि घनी आबादी वाले जगहों पर अगजान न जलाएं और न ही तार के नीचे जलाएं। उन्होंने बताया है कि अग्निशमन के वरीय अधिकारियों के द्वारा कर्मियों की छुट्टी भी रद्द कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पिछले वर्ष होलिका दहन के दौरान पटना के कई इलाकों में बिजली के सर्किट में ब्लास्ट हो गया था और साथ ही तार भी जल गए थे।
भाजपा ने पी एम कैंडिडेट को लेकर महागठबंधन पर कसा तंज। बीते दिन तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन का सत्रहवां जन्मदिन था। ऐसे में उनके जन्मदिन को लेकर आयोजित की गई पार्टी में बिहार के उप मुख्यमंत्री समेत कई दिग्गज नेता शामिल हुए। इसी को लेकर बिहार विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा महागठबंधन पर तंज कसा गया है। उन्होंने कहा कि Tejashwi Yadav अपने सी एम नीतीश को छोड़कर तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन को प्रधानमंत्री बनाने को लेकर एकजुटता प्रदर्शित करने चेन्नई गए। उन्होंने बताया कि ऐसे में अब महागठबंधन को बताना चाहिए कि आखिर उनके प्रधानमंत्री का कैंडिडेट कौन है। क्या अब नीतीश कुमार पी एम कैंडिडेट नहीं है? उन्होंने कहा कि Tejashwi Yadav अब सी एम नीतीश कुमार का जेट छोड़ स्टालिन के जेट में चेन्नई पहुंच गए हैं। Prashant Kishore ने नीतीश तेजस्वी पर कसा तंज। चुनावी राजनीति रणनीतिकार Prashant Kishore ने अपने जन सुराज यात्रा के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav पर तंज कसते हुए कहा कि नीतीश कुमार और Tejashwi Yadav ने बिहार में दस लाख रोजगार देने की बात कही थी। उन्होंने कहा कि अगर इन दोनों के द्वारा अपनी कही इस बात को एक साल के अंदर पूरा कर दिया जाता है तो मैं अपनी जनसुराज पदयात्रा उनके समर्थन में वापस ले लूंगा और उनके ही नाम का झंडा लेकर दौड़ूंगा। उन्होंने कहा कि ये कुछ भी बिना सोचे समझे बोल देते हैं और जनता को बेवकूफ बना देते हैं। क्या उन्हें पता भी है कि दस लाख रोजगार देने में कितना खर्च आएगा? लेकिन इसमें गलती उनकी नहीं बल्कि जनता की है। जब Tejashwi Yadav ने कहा था कि वह दस लाख लोगों को नौकरी देंगे, उस दौरान जनता और उनसे सवाल करना चाहिए था कि जब उनके पिता की सरकार थी तब उन्होंने कितने लोगों को नौकरी दी थी। वहीं जब नीतीश कुमार ने यह घोषणा की थी कि उस दौरान जनता को उनसे पूछना चाहिए था कि बीते सत्रह साल में उन्होंने यह जॉब क्यों नहीं दिया, क्या अब उनके पास कोई खजाना आ गया है? आई सी सी टेस्ट रैंकिंग में अश्विन बने नंबर वन बॉलर। आई सी सी की ताजा टेस्ट गेंदबाजों की रैंकिंग में बड़ा बदलाव देखने को मिला है। जारी हुए ताजा रैंकिंग में टीम इंडिया के दिग्गज off spinner Ravichandran Ashwin number one पर है। अश्विन ने इंग्लैंड के दिग्गज तेज जेम्स एंडरसन को पीछे छोड़ते हुए टॉप पर पहुंच गए हैं। छत्तीस वर्षीय आर अश्विन साल दो हज़ार पंद्रह में पहली बार नंबर वन टेस्ट बॉलर बने थे। इसके बाद वो कई बार नंबर वन बने। टीम इंडिया के प्राइम गेंदबाज जसप्रीत बुमराह को भी एक स्थान का फायदा हुआ है, वो चौथे नंबर पर पहुंच गए हैं। टीम इंडिया के स्टार ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा को भी एक पायदान का फायदा हुआ है, वह आठवें नंबर पर पहुंच गए हैं। इस तरह ताजा आई सी सी टेस्ट बॉलर्स रैंकिंग में तीन भारतीय गेंदबाज टॉप दस में शामिल हो गए हैं। एंडरसन पहले से दूसरे स्थान पर खिसक गए हैं, जबकि तीसरे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया के टेस्ट कप्तान पैट कमिंस खड़े हैं। पांचवें नंबर पर पाकिस्तान के स्टार तेज गेंदबाज शाहीन शाह अफरीदी विराजमान है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है।
मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, अखिलेश यादव, कुश कुमार यादव, रविशंकर, रुन्नू गोलू कुमार, प्रतीक आनंद, मोहम्मद सकीर हुसैन, मृत्युंजय कुमार, मुटुर रंगीला, राहुल कुमार, नेहा कुमारी, स्वीटी कुमारी, शंकर मुखिया, मोहम्मद नौशद राजा, कुमारी संजना। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार भोजपुरी गानों में अश्लीलता या फिर जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करने से समाज पर क्या प्रभाव पड़ता है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।